परमात्मा शिरी कृष्ण की वाणी गीता गुरू शिष्य समवाद है। अतह अर्जुन ने स्वीकार किया कि शिष्यस्तेहं साधिमाम त्वाम प्रपन्नम। भगवन मैं आपका शिष्य हूँ, आपकी शरण हूँ, मुझे वोप देश दीजिए जिससे मैं परमश्रे को प्राप्थ हो जाओ। अतह उस परमगुरू के चरणों में गीता आरंभ करने से पूर्व ये स्तुति गुरुवंदना प्रस्तुत की जा रही है। ओम श्री सत्गुरुदेव भगवान की जाए। आमाराशरीरं आविकारी आपना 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 आरंदना आपना आर्विकार्णुत्त की जाए। आपार सुलाग जाना मनमोहना चाबिभानी का मरा कुरा मासिर समसु का नाशिर सादाके कारास निर्विकारी आलू भाबा गंबीरा मती के धीरा पलक पतिया आलू योगी अभाइस्टा त्रीकाला द्रश्टा केवला पना आन्दकादी चित्रपूता ही आयो अध्वेत लखायो अनुसुलिया कासनमाई श्रीपरमाहंसस्वामी अंदर्यामी हे मननावी संसारी हंसनहितकारी जगपगुधारी गर्वक्रहारी उपकारी सर्टपन केवला आन्दकार्यो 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 करतारी यह शिश्या है तेरो करतारी हो दो मोपरहे वो प्राणधारी जया सादा गूरु देवं प्रामानंदम् आमार शरीरं अभिकारी प्रामान्दम् प्रामान्दम् दरिस्तूलं करतार्यो प्रामान्दम् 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 अम जय गुरु देवा जय गुरु देवा जया गुरु देवा, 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 जया महापुरुष ने समस्त वेदों का संकलन किया, वेदांत शास्त्र का प्रवर्तन किया, महाभारत तथा भागवत जिनकी कृतियां हैं, उन्होंने शास्त्रों के रूप में किसी ग्रंथ को मान्यता दी, तो वो है भागवान श्री कृष्णुक्त गीता। तरह तरह की पूजा पद्धतियां परसपर विरोधी संगठन धर्म के नाम पर प्रचलित हैं, जबकि धर्म का लक्ष है एक परमात्मा की शोध। कल्यान स्वरूप वो परमात्मा एक है, उसे प्राप्त करने की निश्चित क्रिया का पालन धर्म है। जब परमात्मा एक है, उसे प्राप्त करने की क्रिया एक है, तो बहुत से पंध क्यों। इसके समधान के लिए प्रस्तुत है यथार्थ गीता का भावंश ये गीता कैसित। घर्म के सरल स्वरूप और उसकी प्राप्ति हेतु निर्धारित क्रिया का क्रमबद तथा पूर्ण विवरण युगेश्वर श्री क्रिश्णूप गीता है। विश्व के प्रत्येक महापुरुष ने जो कुछ भी साधन बताया है वो सब का सब तथा अनेक गोपनी स्थितियों का स्पष्टी करण अकेले गीता में है। इसलिए संपूर्ण मानवजाति के कल्यान का अतर के शास्त्र गीता है। महाभारत में संकेत है कि जब कौर्वों और पांडवों की सेनाय आमने सामने खड़ी हो गई। तो संपूर्ण निशानतर कौर्वों में प्रवेश कर गए। और सभी देवता पांडवों में। इस कथन से महरशी व्यास ने स्पष्ट कर दिया कि गीता के सभी पात्र देवता या असुर हैं तथा प्रतिकात्मक हैं। प्रत्येक मनुष्य के अंतह करण में दैवी और आसुरी दो प्रकृतियां अनादिकाल से हैं। दैवी शक्तियों के सहयोग से जब मनुष्य अपने आत्म स्वरूप की ओर अग्रसर होता है, तो काम क्रोध, राग द्वेश, इत्यादी आसुरी वृत्तियां बाधा के रूप में आक्रमण करती हैं। उनका पार पाना ही वास्तविक युद्ध है। अर्जुन श्रे के लिए विकल था। उसकी द्रिष्टि में श्रे का उपाय था कुल धर्म, पिंडोदक्रिया, वर्न संकर से बचाव, कुल उक्षय से बचने के लिए युद्ध न करना इत्यादी। मात्र इतनी सी शंका के समाधान हे तु, भगवान को उसे अठारे अध्याय गीता समझानी पड़ी। अंत में पूछा कि क्या तेरा मोह नश्ट हुआ। अर्जुन ने स्विकार किया, कि भगवन मेरा मोह नश्ट हो गया, और अब मैं वैसा ही करूँगा, जैसा भगवान ने उपदेश दिया है। वस्तुता, ये केवल अर्जुन की शंका नहीं थी, बलकि मानव मात्र की शंका है, कि श्रे क्या है, उसे कैसे प्राप्त करें। इसलिए स्त्री पुरुष, आबाल विद्ध, मानव मात्र के लिए गीता के अठारहों अध्याय का अनुशीलन एवं नियमित पाठ, नितान तावश्यक है। जिससे ब्रह्म विद्ध की स्मृति स्रिजित रहे, तथा बच्चों में भी इन कल्यानकारी संसकारों का स्रिजन हो सके। इस गीता ग्यान के बिना, कोई भी मनुश्य उस इश्वर के पत पर नहीं चल सकता। अक्षय सुख, शाश्वत शान्ति, लोक में सम्रिद्धी तथा मूल शंका समाधान हेतु इन कैसुटों का संकलन किया गया है। इसके नियमित श्रवन से संपूर्ण परिवार तथा स्वजन समुदाय को सुसंस्कृत करे। संसार में कहीं भी मनुष्य हो, उसके लिए गीता सदैव अम्रित वाहनी है। गीता आपका शास्त्र है। गौरोव का विशय है कि पाँच हजार वर्ष से भी अधिक अंतराल के बाद श्री कृष्ण का यथार्थ गायन आपके सम्मुख है। जन्म जन्मांतर की रूडियों से ग्रस्त मस्तिश्क को स्वच्च कर चिंतन के प्रशस्त पत पर चलने के लिए इन कैसुटों का प्रसारण प्राता अवश्य करे। ओम श्री परमात्मने नमह यथार्थ गीता श्री मद भगवत गीता अथ प्रथमु अध्यायह ग्रत्राश्च को वाच्च धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सव मामका पांडवास्चैव किमकुर्वत संजय धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र में एक अत्र युद्ध की च्छावाले मेरे और पांडव के पुत्रों ने क्या किया। अज्यान रूपी दृत्राश्च और संयम रूपी संजय अज्यान मन के अंतराल में रहता है। अज्यान से आवरित मन दृत्राश्च जनमांध है। किन्तु संयम रूपी संजय के माध्यम से ये देखता है, सुनता है। वो समझता है कि परमात्मा ही सत्य है। फिर भी जब तक इससे उत्पन मोह रूपी दुर्योधन जीवित है। इसकी दृष्टि सदैव कौरवों पर रहती है। विकारों पर ही रहती है। धर्म एक छेत्र है। जब हिर्दय देश में दैवी संपत्ति का बाहुल्य होता है, तो ये शरीर धर्म छेत्र बन जाता है। और जब इसमें आसुरी संपत्ति का बाहुल्य होता है तो ये शरीर कुरुक्षेत्र बन जाता है। कुरु अर्थात करो। ये शब्द आदेशात्मक है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं प्रकृति से उत्पन तीनों गुणों द्वारा परवश होकर मनुष्य कर्म करता है। वो क्षण मात्र भी कर्म किये बिना नहीं रह सकता। गुण उससे करा लेते हैं। तीनों गुण मनुष्य को देवता से कीट पर्यंत शरीरों में ही बांधते हैं। जब तक प्रकृति और प्रकृति से उत्पन गुण जीवित हैं तब तक कुरु लगा रहेगा। अतह जन्म मृत्यु वाला क्षेत्र विकारों वाला क्षेत्र कुरुक्षेत्र है। और परमधर्म परमात्मा में प्रवेश दिलाने वाली पुन्यमई प्रवृतियों का क्षेत्र धर्मक्षेत्र है। पुरा तत्व विद्पंजाब में काशी प्रयाक के मध्य तथा अनेका अनेक स्थलों पर कुरुक्षेत्र की शोध में लगे हैं। किन्तु गीताकार ने स्वयम बताया है कि जिसक्षेत्र में ये युद्ध हुआ वो कहा है। इदम शरीरम कौंते ख्षेत्र मित्य भिधीयते। अर्जुन ये शरीर ही ख्षेत्र है और जो इसको जानता है इसका पार पालेता है वो ख्षेत्रग्य है। आगे इन्होंने ख्षेत्र का विस्तार बताया। जिसमें दस इंद्रियां, मन, बुद्धी, अहंकार, पाचों विकार और तीनों गुणु का वर्नन है। शरीर ही ख्षेत्र है, एक अखाड़ा है। इसमें लड़ने वाली प्रवृत्तियां दो हैं। दैवी संपद और आशुरी संपद पाण्डु की संतान और धृत्राष्ट की संतान सजातिय और विजातिय प्रवृत्तिया। अनुभवी महापुरुष की शरण जाने पर इन दोनों प्रवृत्तियों में संगर्ष का सूत्रपात होता है। ये खेत्र खेत्रग्य का संघर्ष है और यही वास्तविक युद्ध है विश्व युद्धों से इतिहास भरा पड़ा है किन्तु उनमें जीतने वालों को भी शाश्वत विजय नहीं मिलती ये तो आपसी बदले है प्रकृति का सर्वत्हा शमन करके प्रकृति से परे की सत् एक दर्शन करना और उसमें प्रवेश पाना ही वास्तविक विजय है यही एक ऐसी विजय है जिसके पीछे हार नहीं है यही मुक्ति है जिसके पीछे जन्म मृत्यू का बंधन नहीं है इस प्रकार अज्ञान से आच्छादित प्रत्येक मन संयम के द्वारा जानता है कि ख खेत्र खेत्रग के युद्ध में क्या हुआ अब जैसा जिसके सैयम का उत्थान है वैसे वैसे उसे द्रिष्ट आती जाएगे संजय उवाच द्रिष्ट्वातु पांडवा नीकम व्यूढम दुर्योधन स्तदा आचार्यम उपसंगम्य राजा वचनम अब्रवीद उस समय राजा दुर्योधन ने व्यू रचना युक्त पांडवों की सेना को देखकर द्रोणाचारी के पास जाकर ये वचन कहा दुएत के आचरण ही द्रोणाचारी हैं जब जानकारी हो जाती है कि हम परमात्मा से अलग हो गये हैं वहां उसकी प्राप्ति के लिए तडप पैदा हो जाती है तभी हम गुरु की तलाश में निकलते हैं दोनों प्रवृत्यों के बीच यही प्रात्मिक गुरु है यद्यपी बाद के सद्गुरु योगेश्वर श्री कृष्ण होंगे जो योग की स्थितिवाले होंगे राजा है दुर्योधन दुरु अर्थात दूशित योधन अर्थात वह धन आत्मिक संपत्ती ही स्थिर संपत्ती है उसमें जो दोश उत्पन करता है वो है मोह, ये प्रकृति की ओर खींचता है, और वास्त्विक जानकारी के लिए प्रेडा भी प्रदान करता है, मोह है, तभी तक पूछने का प्रशन भी है, अन्यथा सभी पूर्ण ही है, अतह, व्यूह रचना युप्त पांडवूं की सेना को देखकर, अर्थात पुन्य से प्रवाहित सजातिये वृत्तियों को संगठित देखकर, मोहरूपी दुरियोधन ने गुरु द्रूण के पास जाकर ये कहा, पश्चयताम पांडवू पुत्राणा, आचार्य महतीम चमू, व्यूढाम दुरुपद पुत्रेण, तवशिश्चेण धीमता। हे आचारिय, आपके बुद्धिमान शिश्य दुरुपद पुत्र ध्रिष्ट द्युम्न द्वारा, व्यूहाकार खड़ी की हुई पांडवू पुत्रों के इस भारी सेना को देखी। शाश्वत अचल पद में आस्था रखने वाला द्रिण मन ही द्रिष्ट द्युम्न है। यही पुन्यमई प्रवृत्यों का नायक है। साधन कठिन न मन कर टेका। साधन कठिन नहीं, मन की द्रिष्टा कठिन होनी चाहिए। अब देखें सेना का विस्तार। पत्रशूरा महेश्वासा, भीमार जुनसमा युधी। युयुधानो विराटश्च, द्रुपदश्च महारतः। इस सेना में महेश्वासा, महान ईश में वास्द लाने वाले भाव रूपी भीम। अनुराग रूपी अर्जुन के समान बहुत से शूर्वीर। जैसे सात्वित्ता रूपी सात्य के विराटः, सर्वत्र ईश्वरी प्रवाह के धारणा, महारती राजा गुरुपद अर्थात अचल स्थिति तथा। ध्रिष्ट केतुष्चे कितानह काशि राजश्च वीर्यवां। पुरुजित कुन्ति भोजश्च शैब्यश्च नरपुंगव। ध्रिष्ट केतुष्च द्रिड करतव्यव। चेकितानह जहां भी जाए वहां से चित्त को खीच कर इश्च में स्थिर करना। काशि राजश्च काया रूपी काशि में ही वो साम्राज्च है। पुरुजित स्थूल, सूक्ष्म और कारण शरीरों पर विजय दिलाने वाला पुरुजित। कुन्ति भोज़ः करतव्य से भव पर विजय नरों में श्रेष्ठ शैव्य अर्थात सत्यव्यवार। युधा मन्युष्च विक्रान्तह उत्त मौजाश्च वीर्यवान। सवभद्रो द्रवपदे आश्च सर्व एव महारताह। और पराक्रमी युधा मन्यु। युध के अनुरूप मन की धारणा। उत्त मौजाह। शुभ की मस्ती सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु। जब शुभ आधार आ जाता है तो मन भय से रहित हो जाता है। ऐसा शुभ आधार से उत्पन अभय मन। ध्यान रूपी द्रौपदी के पाँचों पुत्र। वातसल्य, लावन्य, सौम्यता, स्थिरता, सहरदैता। सब के सब महारती है। साधन पत पर संपूर्ण योग्यता के साथ चलने की ख्षमताए है। इस प्रकार दुर्योधन ने पांडव पक्ष के 15-20 नाम गिनाये। जो दैवी संपद के महत्व पूर्ण अंग है। विजाती ये प्रवर्ति का राजा होते हुए भी मोह ही सजाती ये प्रवर्तियों को समझने के लिए बात ये करता है। दुर्योधन अपना पक्ष संग्षेप में कहता है। यदि कोई बाह्य युद्ध होता तो अपनी फौज बढ़ा चढ़ा कर गिनाता। विकार कम गिनाए गए क्योंकि उन पर विजय पाना है। वे नाशवान है। केवल पाँच साथ विकार बताए गए जिनके अंतराल में संपोर्ण बहर्मुखी प्रवरत्ति विद्यमान है। जैसे। अस्माकम्तु विशिष्टाये तान्नि बोधत द्विजोत्तम नायकाममसैन्यस्य संग्यार्थम्तान ब्रवीमिते। द्विजोत्तम हमारे पक्ष में जो जो प्रधान हैं उन्हें भी आप समझ ले। आपको जानने के लिए मेरी सेना के जो नायक हैं उनको कहता ह। बाहे युद्ध में सेनापति के लिए द्विजोत्तम संबोधन असामईिक है। वस्तुतह गीता अंतह करण की दो प्रवृत्तियों का संगर्ष है। जिसमें द्वैत का आचरण ही द्रों है। जब तक हम लेश मात्र भी आराध्य से अलग हैं तब तक प्रकृति विद्यमान है, द्वैत बना है। इस द्विक पर जय पाने की प्रेणा प्रथम गुरू द्रोंचारी से मिलती है। अधूरी शिक्षा ही पूर्ण जानकारी के लिए प्रेणा प्रदान करती है। वो पूजा स्थली नहीं, वहां शौर्य सूचक संबोधन होना चाहिए। विजाती ये प्रवर्थि के नायक कौन-कौन है। भवान भीश्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिन जयह। अश्वत्था माविकर्णश्च सौमद अत्तिस्त थैवच। एक तो स्वयम आप द्वयत के आचरन रूपी द्रोंचारी है। ब्रह्म रूपी पितामा भीश्म है। ब्रह्म इन विकारों का उद्गम है। अंत तक जीवित रहता है। इसलिए पितामा है। समूची सेना मर गई ये जीवित था। शर्शयय पर अचेत था। फिर भी जीवित था। ये है ब्रह्म रूपी भीश्म। ब्रह्म अंत तक रहता है। इसी प्रकार विजातिय कर्म रूपी कर्ण तथा संग्राम विजई कृपाचारिय ने है। साधना वस्था में साधक द्वारा कृपा का आचरन ही कृपाचारिय है। भगवान कृपा धाम है। और प्राप्ति के पश्चात संत का भी वही स्वरूप है। किन्तु साधन काल में जब तक हम अलग हैं, परमात्मा अलग है, विजाती ये प्रवरत्ती जीवित है, मोह मई घिराव है, ऐसी परिस्थित में साधक यदी कृपा का आचरण करता है, तो वो नश्ठ हो जाता है, सीता ने दया की, तो कुछ काल लंका में प्राइश्चित करना पड़ा, विश्वा मित्र दयार्द्र हुए, पतित होना पड़ा, योग सूत्रकार महर्शी पतंजली भी यही कहते हैं, ते समाधा वुप सरगा, व्युथाने सिद्ध यह, व्युथान काल में सिद्धियां प्रकट होती हैं, वे वास्तव में सिद्धियां हैं, किन्तु कैवल्य प्राप्ति के लिए उतनी ही बड़ी विग्ण हैं, जितने काम, क्रोध, लोब, मोह, इत्यादी, गोस्वामी विग्ण करती हैं, रिद्धियां प्रदान करती हैं, यहां तक कि सिद्ध बना देती हैं, ऐसी अवस्था वाला साधक बगल से निकल भर जाए, मरनासन रोगी भीजी उठेगा, वो भले ठीक हो जाए, किन्तु साधक उसे अपनी देन मान बैठे, तो नश्ठ हो जाएगा, एक रोगी के स्थान पर हजारों रोगी घेर लेंगे, भजन चिंतन का क्रम अवरुद्ध हो जाएगा, और उधर बहकते बहकते प्रकृति का बाहुल्य हो जाएगा, यदि लक्षे दूर है और साधक क्रिपा करता है, तो क्रिपा का अकेला आचरण ही समितिंजय समूची स देना को जीत लेगा, इसलिए साधक को पूर्ति परियंत इससे सतर्क रहना चाहिए, दया बिनुसंत कसाई, दया करी तो आफत आई, लेकिन अधूरी अवस्था में ये विजातिये प्रवरत्ति का दुरधर्श योद्धा है, इसी प्रकार आसक्ति रूपी अश्वत्था विकल्प रूपी विकर्ण और ब्रह्म मई श्वास ही भूरी शवा है, ये सभी बहर मुखी प्रवाह के नायक है अन्येच बहवः शूराह मदर्थे त्यक्त जीविताह नाना शस्त्र प्रहरणाह सर्वे युद्ध विशारदाह और भी बहुत से शूरवीर अनेक शस्त्रों से युप्त मेरे लिए जीवन की आशा को त्याग कर युद्ध में डटे हैं सभी मेरे लिए प्राण त्यागने वाले हैं किन्तु उनकी कोई ठोस गणना नहीं है अब कौन सी सेना किन भावों द्वारा सुरक्षित है इस पर कहते हैं अपर्याप्तम तदस्माकं बलं भीश्माभी रक्षितं पर्याप्तम त्विदमेते शाम बलं भीमाभी रक्षितं भीश्म द्वारा रक्षित हमारी सेना सब प्रकार से आजे है और भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है परियाप्त और अपरियाप्त जैसे श्लिष्ट शब्द का प्रयोग दुरियोधन की आशंका को व्यक्त करता है अतह देखना है कि भीश्म कौन सी सकता है जिस पर कौरव निर्भर करते हैं तथा भीम कौन सी सकता है जिस पर दैवी संपद संपूर्ण पांडव निर्भर है दुरियोधन अपनी व्यवस्था देता है कि अयनेशुच सर्वेशु यथा भाग मवस्थिताह भीश्म मेवाभी रक्षन्तू भवन्त सर्व एवहे इसलिए सब मोर्चों पर अपनी अपनी जगा स्थित रहते हुए आप लोग सब के सब भीश्म की ही सब और से रक्षा करें यदि भीश्म हैं तो हम अजे हैं इसलिए आप पांड़ों से नलड़कर केवल भीश्म की ही रक्षा करें कैसा योध्धा है भीश्म जो स्वयम अपनी रक्षा नहीं कर पा रहा है कौरवों को उसकी रक्षा व्यवस्था करनी पड़ रही है ये कोई बाय योध्धा नहीं ब्रह्म ही भीश्म है जब तक ब्रह्म जीवित है तब तक विजातिय प्रवर्तियां कौरव अजे हैं अजे का ये अर्थ नहीं के जिसे जीता ही न जा सके बलकि अजे का अर्थ दुर्जय है जिसे कठिनाई से जीता जा सकता हो महा अजे संसार रिपु जीति सकैसो बीर यदि भ्रहम समाप्त हो जाए तो अविद्या अस्तित्व हीन हो जाए मोह इत्यादि जो आंशिक रूप से बचे भी है शीक्री ही समाप्त हो जाएंगे भीश्म की इच्छा मृत्यु थी इच्छा ही भ्रहम है इच्छा का अंत और भ्रहम का मिटना एक ही बात है इसी को संद कबीर ने सरलता से कहा इच्छा काया इच्छा माया इच्छा जग उपजाया कह कबीर जे इच्छा विवर्जित ताका पार नपाया जहां भ्रम नहीं होता वो अपार और अव्यक्त है इस शरीर के जन्म का कारण इच्छा है इच्छा ही माया है और इच्छा ही जगत की उत्पत्ति का कारण है सो कामयत तदैक्षत बहुस्याम प्रजा ये ये इति कबीर कहते हैं जो इच्छाओं से सर्वता रहित हैं तिनका पार न पाया वे अपार अनंत असीन तत्व में प्रवेश पा जाते हैं यो कामो निशकाम आप्त काम आत्म कामो नतस्य प्राणा उतक्रामंति ब्रह्म वसन ब्रह्मा प्येति जो कामनाओं से रहित आत्मा में स्थिर आत्म स्वरूप है उसका कभी पतन नहीं होता वो ब्रह्म के साथ एक हो जाता है आरंभ में इच्छाएं अनंत होती है और अंततो गत्वा परमात्म प्राप्ति की इच्छा शेश रहती है जब ये इच्छा भी पूरी हो जाती है तब इच्छा भी मिठ जाती है यदि उससे भी बड़ी कोई वस्त होती तो आप उसकी इच्छा अवश्य करते जब उससे आगे कोई वस्तु है ही नहीं तो इच्छा किसकी होगी जब प्राप्त होने योगी कोई वस्तु अप्राप्त न रह जाए तो इच्छा भी समूल नश्ट हो जाती है और इच्छा के मिठते ही ब्रहम का सर्वता अंतो हो जाता है यही भीश्म की इच्छा मृत्यु है भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है भाव रूपी भीम भावे विद्यते देव भाव में वोक्षमता है कि अविदित परमात्मा भी विदित हो जाता है भाव वस्य भगवान सुख निधान करुना आयन श्री कृष्ण ने इसे श्रद्धा कहकर संबोधित किया है भाव में वोक्षमता है कि भगवान को भी वश्म कर लेता है भाव से ही संपूर्ण पुन्यमई प्रवरत्ति का विकास है ये पुन्य का संग्रक्षक है है तो इतना बलवान कि परमदेव परमात्मा को संभव बनाता है किन्तु साथ ही इतना कोमल भी है कि आज भाव है तो कल अभाव में बदलते देर नहीं लगती इष्ट में लेश मात्र भी तुरुटी प्रतीत होने पर भाव दगमगा जाता है पुन्यमई प्रवरत्ति विचलित होटती है इष्ट से संबंध तूट जाता है इसलिए भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है महर्षि पतंजली का भी यही निर्ण है स तु दीर्ग काल नईरंतर ये सतकारा सेवितो द्रण भूमे दीर्ग काल तक निरंतर शद्धा भक्ति पूरुव किया हुआ साधन ही द्रण हो पाता है इस प्रकार अपने बला बल का निर्णय लेका शंक ध्वनी हुई शंक ध्वनी पात्रों के पराक्रम की घोशना है कि जीतने पर कौन सा पात्र आपको क्या देगा कौरवों में वृद्ध प्रतापवान पितामा भीश्म ने उस दुर्योधन के हृदय में हर्ष उत्पन करते हुए उच्छ स्वर से सिंह नाद के समान भय प्रदशंक बजाया सिंह प्रकृति से भयावा पहलू का प्रतीक है घोर जंगल के नीरव एकांत में शेर की दाड़ कान में पढ़ जाए तो रौंग्ते खड़े हो जाएंगे रदय कापने लगेगा यद्यपी शेर आप से मीलों दूर है भय प्रकृति में होता है परमात्मा में नहीं वो तो अभय सकता है ब्रह्म रूपी भेश्म यदि विजई होता है तो प्रकृति के जिस भयारण्य में आप है उससे भी अधिक भय के आवरण में बांध देगा भय की एक परत और बढ़ जाएगी भय का आवरण घना हो उठेगा ये भ्रह्म इसके अत्रिक्त और कुछ नहीं दे सकेगा अतह प्रकृति से निवृति ही गनतव्य का मार गह है संसार में प्रवित्त तो भवाटवी है घोर अंधकार की छाया है इसके आगे कौर्वों की कोई घोस्णा नहीं है कौरवों की ओर से कई बाजे एक साथ बजे किन्तु कुल मिलाकर वे भी भहे ही प्रदान करते हैं इससे अधिक कुछ नहीं प्रत्येक विकार कुछ न कुछ भहे तो देता ही है इसलिए उन्होंने भी घोशणा की ततह शंखाश्च भेर्यश्च पणवानक गो मुखाह सहसैवाभ्य हन्यंत सशब्दस्तु मुलो भवत तदनंतर अनेक शंख नगारे धोल और नरसिंग हादि बाजे एक साथ ही बजे उनका शब्द भी बड़ा भयंकर हुआ भय का संचार करने के अतरिक्त कौर्वों की कोई घोशणा नहीं है बहिर मुखी विजाती प्रवृत्ती सफल होने पर मोह मैं बंधन और घना कर देती है अब पुन्यमई प्रवृत्तियों की ओर से घोशणाय हुई जिन में पहली घोशणा योगेश्वर श्री कृशन की है इसके उपरांत श्वेत घोड़ों से युक्त जिन में लेश्मात्र कालिमा दोश नहीं है श्वेत सात्विक निर्मलता का प्रतीक है महति स्यंदने महान रत पर बैठे हुए योगेश्वर श्री कृशन और अर्जुन ने भी अलौकिक शंक बजाए अलौकिक का अर्थ है लोकों से परे मित्य लोग देव लोग ब्रह्म लोग जहां तक जन्म मरण का भय है उन समस्त लोकों से परे पारलौकिक पारमार्थिक स्थिति प्रदान करने की घोशना योगेश्वर श्री कृशन की है सोने चानली काठ का रथ नहीं रथ अलौकिक शंक अलौकिक अतह घोशना भी अलौकिक ही है लोकों से परे एक मात्र ब्रह्म है सीधा उससे संपर्क स्थापित कराने की घोशना है वे कैसे ये इस्थिति प्रदान करेंगे पांच जन्यम रिशी केशो देवदत्तम धनन जयः पौंड्रम दध्मव महाशंखम भीम कर्मा व्रिकोदरह रिशी केशा जो हृदय के सर्वस्व ज्याता है उन कृष्ण ने पांच जन्यशंख बजाया पांचों ग्यानेंद्रियों को पंच तनमात्राओं शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंध के रसों से समेट कर अपने जन, भक्त की श्रेणी में ढालने की खोशना की विक्राल रूप से बहती हुई इंद्रियों को समेट कर उन्हें अपने सेवक की श्रेणी में खड़ा कर देना हृदय से प्रेरक सदगुरु की देन है श्री कृष्ण एक योगेश्वर सदगुरु थे शिश्यस्तेहम भगवन मैं आपका शिश्य हूँ बाय विशय वस्तूं को छोड़कर ध्यान में इश्ट के अत्रिक्त दूसरा न देखें दूसरा न सुने न दूसरे का स्पर्ष करें ये सदगुरु के अनभव संचार पर निरभर करता है देव दत्तम धनन जयह दैवी संपत्ति को अधीन करने वाला अनुराग ही अरजुन है इश्ट के अनुरूप लगाव जिसमें विरह वईराग के अश्रुपात हो गदगद गिरा नयन बह नीरा रोमांच हो इश्ट के अत्रिक्त अन्य विशय वस्तु का लेश मात्र टकराव न होने पाए उसी को अनुराग कहते हैं यदि ये सफल होता है तो परम देव परमात्मा में प्रवेश दिलाने वाली दैवी संपत्त पर आधिपत्त के प्राप्त कर लेता है इसी का दूसरा नाम तनन्जय भी है एक धन तो बाहरी संपत्ती है जिससे शरीर निर्वाह की व्यवस्ता होती है आत्मा से इसका कोई संबंद नहीं है इससे परे स्थिर आत्मिक संपत्ती ही निज संपत्ती है व्रिहदारण्य कोप निशद में याग्य वल्क्य ने मैत्रेई को यही समझाया कि धन से संपन्पृत्वी के स्वामित्व से भी अम्रितत्व की प्राप्ति नहीं हो सकती उसका उपाए आत्मिक संपत्त्ती है भयानक कर्म वाले भीम सेन ने पौंब्र अर्थात प्रीति नामक महाशंक पजाया भाव का उद्गम और निवास थान हिर्दय है इसलिए इसका नाम व्रिकोदर है आपका भाव लगाव बच्चे में होता है किन्तु वस्तुता वो लगाव आपके हिर्दय में है जो बच्चे में जाकर मूर्थ होता है ये भाव अथा और महान बलशाली है उसने प्रीति नामक महाशंक बजाया भाव में ही वो प्रीति नीथ है इसलिए भीम ने पौंडर प्रीति नामक महाशंक बजाया भाव महान बलवान है किन्तु प्रीति संचार के माध्यम से हरी व्यापक सर्वत्र समाना प्रेम ते प्रकट हो ही मैं जाना कुंती पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अनन्त विजय नामक शंक बजाया करतव्य रूपी कुंती और धर्म रूपी युधिष्ठिर धर्म पर स्थिरता रहेगी तो अनन्त विजयम अनन्त परमात्मा में स्थित दिलाएगा युध्य स्थिरह सह युधिष्ठिरह प्रकृति पुरुष खेत्र खेत्रग्य के संगहर्ष में स्थिर रहता है महान दुख से भी विजलित नहीं होता तो एक दिन जो अनंत है जिसका अंत नहीं है वो है परम तत्व परमात्मा उस पर विजय दिला देता है नियम रूपी नकुल ने सुघोश नामक शंक बजाया जियो जियो नियम उन्नत होगा अशुब का शमन होता जाएगा मड़ी पुषपक शंक बजाया मनीशियों ने प्रत्येक श्वास को बहुमूल्य मड़ी की संग्या दिये हीरा जैसी स्वासा बातों में बीती जाए एक सत्संग तो वो है जो आप सत्पुर्षों की वाणी से सुनते हैं किन्तु यथार्थ सत्संग आंतरिक है श्री कृष्ण के अनुसार आत्मा ही सत्य है सनातन है चित्त सब और से सिमट कर आत्मा की संगत करने लगे यही वास्तविक सत्संग है ये सत्संग चिंतन ध्यान और समाधिक अभ्यास से संपन होता है जिऊं जिऊं सत्य के सानिध्य में सुरत टिकती जाएगी त्यों त्यों एक एक श्वास पर नियंत्रन मिलता जाएगा मन सहित इंद्रियों का निरोध होता जाएगा जिस दिन सर्वता निरोध होगा वस्त प्राप्त हो जाएगी वाद्य यंत्रों की तरहा चित्त का आत्मा के स्वर में स्वर मिलाकर संगत करना ही सत्संग है बाह ये मणी कठोर है किन्तु श्वास मणी पुष्प से भी कोमल है पुष्प तो विक्सित होने या तूटने पर कुमलाता है किन्तु आप अगले श्वास तक जीवित रहने की गारंटी नहीं दे सकते किन्तु सत्संग सफल होने पर प्रत्येक श्वास पर नियंत्रण दिलाकर परमलक्ष की प्राप्ति करा देता है इसके आगे पांडवों की कोई घोशना नहीं है किन्तु प्रत्येक साधन कुछ न कुछ निर्मलता के पथ में दूरी तै करता है आगे कहते हैं काश्यष्च परमेश्वास शिखंडीच महारथ ध्रिष्ट द्युम्नो विराटश्च साथ्यकिष्चा पराजित अगे काया रूपी काशी पुरुष्च जब सब और से मन सहित इंद्रियों को समेट कर काया में ही केंद्रित करता है तो परमेश्वास परमईश में वास का धिकारी हो जाता है परमईश में वास दिलाने में सक्षम काया ही काशी है काया में ही परमईश का निवास है परमेश्वास का अर्थ श्रेष्ट धनुश्वाला नहीं बलकि परम धन इश धन वास है शिखा सूत्र का त्याग ही शिखंडी है आजकल लोग सिर के बाल कटा लेते हैं और सूत्र के नाम पर गले की जनेव हटा लेते हैं अगनी जलाना छोड़ देते हैं हो गया सन्यास उन्का नहीं वस्तुतः शिखा लक्ष का प्रतिक है जिसे आपको पाना है और सूत्र है संसकारों का जब तक आगे परमात्मा को पाना शेश है पीछे संसकारों का सूत्र पात लगा हुआ है तब तक त्याग कैसा, सन्याज कैसा, अभी तो चलने वाले पथिक हैं, जब प्राप्तव्य प्राप्त हो जाए, पीछे लगे हुए संसकारों की डोर कट जाए, ऐसी अवस्था में ब्रह्म सर्वता शान्त हो जाता है, इसलिए शिखंडी ही ब्रह्म रूपी भीश्म का विन आश करता है, शिखंडी चिंतन पत की विशिष्ठ योग्यता है, महारथी है, ध्रिष्ट द्युम्न, द्रिण और अचल मन, तथा विराटह, सर्वत्र विराट ईश्वर का प्रसार देखने की क्षमता इत्यादी, दैवी संपद के प्रमुख गुण है, सात्त विक्ता ही स सात्य की है, सत्य के जिंतन की प्रवृत्ति, अर्थात, सात्त विक्ता यदि बनी है, तो कभी गिरावट नहीं आने पाएगी, इस संगहर्ष में पराजित नहीं होने देगी द्रुपदो द्रवपदे आश्च, सर्वशह प्रिथि वीपते, सवभद्रश्च महाबाहु, शंखान दध्मु प्रिथक प्रिथक अचल पददायक द्रुपद और ध्यान रूपी द्रौपदी के पाँचों पुत्र, सहरदैता, वातसल्य, लावन्य, सौम्यता, इत्यादी साधन में महान सहायक महारथी हैं, तथा बड़ी भुजा वाला अभिमन्यू, इन सबने प्रिथक प्रिथक शंख बजाएं, भु तो उसकी पहुंच दूर तक हो जाती है, हे राजन, इन सबने अलग अलग शंख बजाएं, कुछ न कुछ दूरी सभी तय कराते हैं, इनका पालन आवश्यक है, इसलिए इनके नाम गिनाएं, इसके अत्रिक्त कुछ दूरी ऐसी भी है, जो मन बुद्धी से परे हैं, स्वयम ही अंतह करण में विराज कर तय कराते हैं, इधर द्रिष्टी बनकर आत्मा से खड़े हो जाते हैं, और सामने स्वयम खड़ा होकर अपना परिचय करा लेते हैं उस घोर शब्द ने आकाश और प्रिथ्वी को भी शब्दाय मान करते हुए, ध्रित राष्ट्र पुत्रों के हृदय विदीर्ण कर दी, सेना तो पांडवों की ओर भी थी, किन्तु खृदय विदीर्ण हुए ध्रित राष्ट्र पुत्रों के। वस्तुतह पांच जन्य दैवी शक्ति पर आधिपत्य, अनंत पर विजय, अशुब का शमन और शुब की घोषणा धारावाही होने लगे, तो कुरुक्षेत्र, आसुरी संपद, बहर मुखी प्रवृत्यों का हृदय विदीर्ण हो जाएगा। उनका बल शनह शनह खीर होने लगता है। सर्वथा सफलता मिलने पर मोह मई प्रवृत्या सर्वथा शान्त हो जाती है। अथव्यवस्थितां द्रिष्ट्वा, धार्तराष्ट्रांक पिध्वजाह, प्रवृत्ये शस्त्रसंपाते, धनुरुध्यम्यपांडवह, रिशीकेशंत दावाक्यं, इदमाह महीपते, सेनयोर उभयोर मद्ये, रथम स्थापय मेचुता। सैयम रूपी संजय ने अज्ञान से आवरित मन को समझाया, कि हे राजन, उसके उपरांद कपी द्वजाह, वैराग्ये रूपी हनुमान, वैरागी ही द्वज है जिसका, द्वज राष्ट्र का प्रतीक माना जाता है। कुछ लोग कहते हैं द्वजा चंचल थी, इसलिए कपी द्वज कहा गया, किन्तु नहीं, यहां कपी साधारन बंदर नहीं, स्वयम हनुमान थे, जिन्होंने मान अपमान का हनन किया था, सममान निरादर आदर ही। प्रकृति की देखी सुनी वस्तुओं से, विशियों से राग का त्याग ही वैराग्य है। अतव वैराग्य ही जिसकी द्वजा है, उस अर्जुन ने व्यवस्थित रूप से धृतराष्ट पुत्रों को खड़े देखकर, शस्त्र चलने की तैयारी के समय, धनुष उठाक और रिशी केशम, जो हृदय के सर्वस्व ज्याता है, उन योगेश्वर श्री कृष्ण से ये वचन कहा, हे अच्च्यूत, जो कभी च्च्यूत नहीं होता, मेरे रत को दोनों सेनाओं के बीच खड़ा करिए, यहां सार्थी को दिया गया आदेश नहीं, इश्ट सद गु उसे की गई प्रार्थ ना है, किसलिए खड़ा करें? जब तक मैं इन स्थित हुए युद्ध की कामना वालों को अच्छी प्रकार देख न लूँ, कि इस युद्ध के उद्योग में मुझे किन किन के साथ युद्ध करना योगे है, इस युद्ध व्यापार में मुझे किन किन के साथ युद्ध करना है योध्यमानान वेक्षेहं ये एतेत्रसमागताहं धार्तराश्प्रस्य दुर्बुध्धेर युद्धे प्रियचिकीर्शवः दुर्बुध्धी दुर्योधन का युद्ध में कल्यान चाहने वाले जो जो ये राजा लोग इस सेना में आये हैं उन युद्ध करने वालों को मैं देखूंगा इसलिए खड़ा करे, मोह रूपी दुर्योधन, मोह मई प्रवृत्यूं का कल्यान चाहने वाले जो जो राजा इस युद्ध में आये हैं, उनको मैं देख लू, संजय उवाच एव मुक्तो रिशी केशो, गुडा केशेन भारत, सेन योर उभयोर मध्ये, स्थाप इत्वारतो तमं भीश्म द्रोण प्रमुखत अह, सर्वेशाम चमही क्षितां, वाच पार्थ पश्यतां, समवेतान कुरू निती संजय बोला, निद्रा जई अर्जुन द्वारा इस प्रकार कहे जाने पर, खृदय के ग्याता श्री कृष्ण ने, दोनों सेनाओं के बीच भीश्म, द्रोण, और महीक शितां, शरीर रूपी प्रिथ्वी पर अधिकार जमाय हुए, संपूर्ण राजाओं के बीच, उत् कठे हुए कौर्वों को देख, यहां उत्तम रत, सोने चांदी का रत नहीं है, संसार में उत्तम की परिभाषा नश्वर शरीर के प्रति, अनुकूलता प्रतिकूलता से की जाती है, यह परिभाषा अपूर्ण है, जो हमारे आत्मा, हमारे स्वरूप का सदैव साथ दे, व तत्रा पश्यत स्थितान पार्थः, पित्रे नथपिता महा, आचार्यान मातुलान भ्रात्रिन, पुत्रान पवत्रान सकीन स्थथा, श्वशुरान सुरिदश्चैव सीनयो रुभयो रपी इसके उपरांत अचूक लक्ष वाले पार्थिव शरीर को रथ बनाने वाले पार्थ ने उन दोनों सेनाओं में स्थित पिता के भाईयों को पितामहों को आचारियों को मामाओं को भाईयों को पुत्रों को पौत्रों को मित्रों को श्वसुरों को और सुहिर्दों को देखा दोनों सेनाओं में अर्जुन को केवल अपना परिवार, मामा का परिवार, ससुराल का परिवार, सुहिर्द और गुरुजन दिखाई पड़े प्रचलित गणना के अनुसार अठाहरा अक्षोहिनी धाई पौने तीन अरब के लगभग होता है जो आज के विश्व की जन संख्या के समकक्ष है इतने मात्र के लिए यदा कदा विश्व स्तर पर आवास खाद्य समस्या बन जाती है इतना बड़ा जन समूह अर्जुन के तीन चार रिष्टदारों का परिवार मात्र था क्या इतना बड़ा भी किसी का परिवार होता है कदापी नहीं ये हिरदय देश का चित्रन है तान समीक्ष्य सकाउंते यह सर्वान बंधू नवस्थितान कृपया परया विष्टो विशीदन निदम अब्रवीत इस प्रकार खड़े हुए उन सम्पोर्ण बंधूं को देखकर अत्यंत करुणा से आवरित वो कुंती पुत्र अर्जुन शोक करता हुआ बोला अर्जुन उवाज द्रिष्ट्वेमं स्वजनं क्रिष्ण युयुच्छुं समुपस्थितं सीधन्तिमम गात्राणी मुखन्च परिशुष्षते वेपथुष्च शरीरे में रोमहर्षष्च जायते हे क्रिष्ण इस युद्ध की इच्छावाले खड़े हुए स्वजन समुदाय को देखकर मेरे अंग शिथिल हुए जाते हैं मुख सूखा जाता है और मेरे शरीर में कंब तथा रोमान छो रहा है इतना ही नहीं गांडीवं स्रवसते हस्ता त्वक्चईव परिदैयते नचशक्नोम्यवस्थातुं भ्रमतीव चमे मनः हाथ से गांडीव गिरता है त्वचा भी जल रही है अर्जुन को जवर्सा हो आया संतप्थ हो उठा कि ये कैसा युद्ध है जिसमें स्वजन ही खड़े है अर्जुन को ब्राम हो गया वो कहता है अब मैं खड़ा रह पाने में भी अपने को असमर्थ पा रहा हूँ अब आगे देखनी की सामर्थ है नहीं है निमित्तानिच पश्चामी विपरीतानी केशव नच श्रेयोनु पश्चामी अत्वा स्वजन माहवे हे केशव इस युद्ध का लक्षण भी विपरीत ही देखता हूँ युद्ध में अपने कुल को मार कर परम कल्याण भी नहीं देखता हूँ कुल को मारने से कल्याण कैसे होगा नकांशे विजयं क्रिष्ण नच राज्यं सुखानी चा किन्नु राज्ये न गोविन्द किम्भो गैर जीविते नवा संपूर्ण परिवार युद्ध के मुहाने पर है इन्हें युद्ध में मार कर विजये विजये से मिलने वाला राज्ये और राज्ये से मिलने वाला सुख अर्जुन को नहीं चाहिए वो कहता है हे शिरी कृष्ण मैं विजये नहीं चाहता राज्य तता सुख भी नहीं चाहता हे गोविंद हमें राज्य या भोग अत्वा जीवन से भी क्या प्रयोजन है क्यूं ये शामर्थे कांख्षितं नो राज्यम भोगा सुखानी चा तई मे वस्थिता युद्धे हमें जिनके लिए राज्य भोग और सुखादिक इच्छित है वे ही परिवार जीवन की आशा त्याक कर युद्ध के मैदान में खड़े हमें राज्य इच्छित था तो परिवार को लेकर भोग सुख और धन की पिपासा थी तो स्वजन और परिवार के साथ उन्हें भोगने की थी किन्तो जब सब के सब प्राणों की आशा त्याक कर खड़े हैं तो मुझे सुख राज्य भोग नहीं चाहिए ये सब इनहीं के लिए प्रियत हैं इनसे अलग होने पर हमें इनकी आवशक्ता नहीं है जब तक परिवार रहेगा तब तक ये वासनाएं भी रहती हैं जोपडी में रहने वाला भी अपने परिवार मित्र और स्वजन को मार कर विश्व का सामराज्य स्वीकार नहीं करेगा अर्जुन यही कहता है कि हमें भोग प्रियत है विजय प्रियत ही किन्तु जिन के लिए थी जब वे ही नहीं रहेंगे तो भोगूं से क्या प्रयोजन इस युद्ध में मारना किसे है आचार्या पितर पुत्रा तथै वच पिता महा मातुला श्वशुरा पौत्रा शाला संबन्धिनस तथा इस युद्ध में ताउ, चाचे, लड़के और इसी प्रकार दादा, मामा, श्वशुर, पोते, साले तथा समस्त संबन्धी ही है एतान नहन तुमिक्छामी, ग्नतो पिमधु सुदन अपित्रै लोक्य राज्यस्य, एतो किन्नु मही कृते ए मधु सुदन, मुझे मारने पर भी, अत्वा तीन लोक के राज्य के लिए भी, मैं इन सब को मारना नहीं चाहता फिर पृत्वी के लिए कहना ही क्या अठाहरे अक्षवणी सेना में, अर्जुन को अपना परिवार ही दिखाई पड़ा इतने अधिक स्वजन वास्तों में क्या है? वस्तुत है, अनुराग ही अर्जुन है भजन के आरंभ में प्रत्येक अनुरागी के समक्ष यही समस्या रही है सभी चाहते हैं के हम भजन करें, उस परमसत्य को पालें किन्तु किसी अनुभवी सद्गुरू के संगरक्षन में कोई अनुरागी जब ख्षेत्र, ख्षेत्रग्य के संगर्ष को समझता है कि हमें किन से लड़ना है, तो वो हताश हो जाता है वो चाहता है के हमारे पिता का परिवार, ससुराल का परिवार, мамा का परिवार, सुहिर्द, मित्र, और गुर्जन साथ रहें सभी सुखी रहें और इन सब की व्यवस्था करते हुए हम परमात्म स्वरूप की प्राक्ति भी कर ले किन्तु जब वो समझता है कि आराधना में अगरसर होने के लिए परिवार छोड़ना होगा इन संबंधों का मोह समाप्त करना होगा तो वो अधीर हो उड़ता है पूज्य महराज्जी कहा करते थे मरना और साधु होना बराबर है साधु के लिए स्रिष्टी में दूसरा कोई जीवित है भी किन्तु घरवालों के नाम पर कोई नहीं है यदि कोई है तो लगाव है मोह समाप्त कहां हुआ जहां तक लगाव है उसका पूर्ण त्याग उस लगाव के सास्तित्व मिटने पर ही उसकी विजए है इन संबंधों का प्रसार ही तो जगत है अन्यथा जगत में हमारा क्या है तुलसिदास कह चिद विलास जग बूज़त बूज़त बूज़ है मन का प्रसार ही जगत है योगेश्वर कृष्ण ने भी मन के प्रसार को ही जगत कहकर संबोधित किया जिसने इसके प्रभाव को रोक लिया उसने चराचर जगत ही जीत लिया केवल अरजुन अधीर था ऐसी बात नहीं है अनुराग सबके हिर्दे में है प्रत्येक अनुरागी अधीर होता है उसे संबंधी याद आने लगते हैं पहले वो सोचता था कि भजन से कुछ लाब होगा तो ये सब सुखी होंगे इनके साथ रहकर उसे भोगेंगे जब ये साथ ही नहीं रहे तो सुख लेकर क्या करेंगे अरजुन की द्रिष्टी राज्य सुख तक ही सीमित्थी वो त्रिलोकी के सामराज्य को ही सुख की पराकाश्ठा समझता था इसके आगे भी कोई सत्य है इसकी जानकारी अरजुन को अभी नहीं है निहत्यधार्त राष्ट्रान्न काप्रीति स्याज्यनार्दन पाप मेवाश्रय दस्मान अत्वय तानात ताईन हे जनार्दन धृत्राष्ट्र के पुत्रों को मार कर भी हमें क्या प्रसनता होगी जहां धृत्राष्ट्र अर्था धृष्टता का राष्ट्र है उससे उत्पन मोह रूपित दुर्योधन इत्यादी को मार कर भी हमें क्या प्रसनता होगी इन आतताईयों को मार कर हमें पाप ही तो लगेगा जो जीवन यापन के तुछ लाब के लिए अनीती अपनाता है वो आतताई कहलाता है किन्तु वस्तुता है इससे भी बड़ा आतताई वो है जो आत्मा के पत में अवरोध उत्पन्य करता है आत्म दर्शन में बाधक, काम, क्रोध, लोब, मोह, आधिका समूह ही आतताई है तस्मान नारहा वयम हंतुं धार्तराश्ट्रान स्वबांधवां इससे हे माधव, अपने बांधव धृतराश्ट्र के पुत्रों को मारने के लिए हम योग्य नहीं है स्वबांधव कैसे? वे तो शत्रु थे ना? वस्तुता शरीर के रिष्टे अज्ञान से उत्पन्ध होते हैं ये मामा है, ससुराल है, स्वजन समुदाय है, ये सब अज्ञान ही तो है जब शरीर ही नश्वर है, तब इसके रिष्टे ही कहा रहेंगे मोह है, तब ही तक सुहृत है, हमारा परिवार है, हमारी दुनिया है मोह नहीं, तो कुछ भी नहीं इसलिए वे शत्रुभी अर्जुन को स्वजन दिखाई पड़े वो कहता है कि अपने कुटुम्ब को मार कर हम कैसे सुखी होंगे यदि अज्ञान और मोह न रहे, तो कुटुम्ब का अस्तित्व नहों ये अज्ञान ग्यान का प्रेरत भी है भरत्री हरी, तुलसी, इत्यादी अनेक महान भावों को वैराग्य की प्रेर्णा पत्नी से मिली तो कोई सौतेली मा के व्यावार से खिन होकर वैराग्य पत पर अग्रसर हुआ दिखाई देता है यद्यप्यतेन पश्यंति लोभो पहत चेत सह कुलक्षयक्रितं दोशं मित्रद्रोहे चपातकं यद्यप्य लोब से ब्रश्ट चित्थ हुए ये लोग कुल नाश के दोश और मित्रद्रोह के पाप को नहीं देखते हैं ये उनकी कमी है फिर भी कथम नगेयमस्माभे पापा दस्मानिवर्तितुं कुलक्षयक्रितं दोशं प्रपशद्र जनार्दन हे जनार्दन कुल नाश से होने वाले दोशों को जानने वाले हम लोगों को इस पाप से हटने के लिए क्यों नहीं विचार करना चाहिए मैं हिपाप करता हूँ ऐसी बात नहीं आप भी भूल करने जा रहे हैं कृष्न पर भी आरोप लगाया अभी वो समझ में अपने को कृष्न से कम नहीं मानता प्रत्येक नया साधक सद्गुरु की शरण जाने पर इसी प्रकार तरक करता है और अपने को जानकारी में कम नहीं समझता यही अरजुन भी कहता है कि ये भले न समझें किन्तु हम आप तो समझदार हैं कुल नाश के दोशों पर हमें विचार करना चाहिए कुल नाश में दोश क्या है कुलक्षय प्रणशन्ति कुल धर्मा सनातना धर्मे नश्टे कुलम कृच्णम अधर्मो भिभवत्युत कुल के नाश होने से सनातन कुल धर्म नश्ट हो जाते हैं अरजुन कुल धर्म कुलाचार को ही सनातन धर्म समझ रहा था धर्म के नाश होने पर संपोर्ण कुल को पाप भी बहुत दबा लेता है अधर्मा भिभवात कृष्ण प्रदुष्णति कुलस्त्रियह स्त्रीशु दुष्टासु आर्ष्णियह जायते वर्ण संकरह ये कृष्ण पाप के अधिक बर जाने से कुल की स्त्रियह दुष्ट हो जाती है कि कृष्ण वर्ण संकर बतम होता है अर्जुन की मान्यता थी कि कुल की स्त्रियों के दूशित होने से वर्ण संकर होता है किन्तु श्री कृष्ण ने इसका खंडन करते हुए आगे बताया कि मैं अथ्वा स्वरूप में स्थित महापुरुष यदि आराधना क्रम में भ्रम उत्पन कर दे तब वर्ण संकर होता है वर्ण संकर के दोशों पर अर्जुन प्रकाश डालता है संकरो नरकाईव कुल अग्ञानाम कुलस्यच पतंति पितरो ये शाम लुप्त पिंडो दकक्रिया वर्ण संकर कुल घातियों और कुल को नरक में ले जाने के लिए ही होता है लुप्त होई पिंड क्रिया वाले इनके पितर लोग भी गिर जाते है वर्तमा नश्ट हो जाता है अतीत के पितर गिर जाते हैं और भविश्य वाले भी गिरेंगे इतना ही नहीं अतीत को जाता है इन वर्न संकर कारक दोशों से कुल और कुल घाती quem कि सनातन कुल धर्म और जाति-धर्म नश्ट हो जाते हैं अर्जुन मानता था कि कुल धर्म सनातन है कुल धर्म ही शाश्वत है किन्तु श्री कரष्ण ने इसका खंडन किया और आगे बताया कि आत्मा ही सनातन शाश्वत धर्म है वास्तविक सनातन धर्म को जानने से पहले मनुष्य धर्म के नाम पर किसी ना किसी रूड़ी को जानता है ठीक इसी प्रकार अर्जुन भी जानता है जो कृष्ण के शब्दों में एक रूड़ी है उत्सन्न कुल धर्मानाम मनुष्य आणाम जनार्दन नरके नियतं वासो धवती त्यनुष उश्रुम हे जनार्दन, नश्ट हुए कुल धर्म वाले मनुष्यों का अनंत काल तक नरक में वास होता है ऐसा हमने सुना है कुल धर्म ही नहीं नश्ट होता बलके शाश्वत सनातन धर्म भी नश्ट हो जाता है जब धर्म ही नश्ट हो गया तो ऐसे पुरुष का अनंत काल तक नरक में निवास होता है ऐसा हमने सुना है देखा नहीं, सुना है अहो, शोक है कि हम लोग बुद्धिमान होकर भी बहान पाप करने को तैयार हुए है राज्य और सुक्ष के लोब से अपने कुल को मारने के लिए उद्यत हुए है अब ही अरजुन अपने को कम ग्याता नहीं समझता आरंब में प्रत्येक साधक इसी प्रकार बोलता है महात्मा बुद्ध का कथन है कि मनुष्य जब अधूरी जानकारी रखता है तो अपने को महान ग्यानी समझता है और जब आधे से आगे की जानकारी हासिल करने लगता है तो अपने को महान मूर्क समझता है ठीक इसी प्रकार अर्जुन भी अपने को ग्यानी ही समझता है वो कृष्ण को ही समझाता है कि उस पाप से परम कल्यान हो ऐसी बात भी नहीं केवल राज्य और सुख के लोब में पढ़कर हम लोग कुल नाश करने को उद्यत हुए हैं महान भूल कर रहे हैं हम ही भूल कर रहे हैं ऐसी बात नहीं आप भी भूल कर रहे हैं एक धक्का कृष्ण को भी दिया अंत में अर्जुन अपना निर्णय देता है यदिमाम प्रतिकारम अशस्त्रम शस्त्रपान यह धारतराश्ट्रा रणे हन्यू कनमेक शेमतरम भवेक यदि मुझ शस्त्र रहित न सामना करने वाले को शस्त्रधारी ध्रितराश्ट के पुत्र रण में मारें तो उनका वो मारना भी मेरे लिए अतिक कल्याण का रखोगा इतिहास तो कहेगा कि अरजुन समझदार था जिसने अपनी बली देकर युद्ध बचा लिया लोग प्राणों की आहुति दे डालते हैं कि भोले भाले मासूम बच्चे सुखी रहे कुल तो बचा रहे मनुश्य विदेश चला जाए वैभव पूर्ण प्रासाद में रहे किन्तु दो दिन बाद उसे अपनी छोड़ी हुई जोपड़ी याद आने लगती है कि ये अतिकल्यान कारी होगा ताकि लड़के तो सुखी रहे संजय वाच एव मुक्त्वार जुनस संखे रथो पस्थ उपाविशत विश्रिज्य सशरम चापं शोकसं विग्नमान सह संजय बोला कि रणभूमी में शोकसे उद्विग्न मनवाला अर्जुन इस प्रकार कहकर बान सहिधनश को त्याक कर रत के पिछले भाग में बैठ गया अर्थात खेत्र खेत्रग्य के संघर्ष में भाग लेने से पीछे हट गया निश्कर गीता खेत्र क्शेत्रग्य के युद्ध का निरूपण है यह इश्वरिय विभूतियों से संपन भगवत स्वरूप को दिखाने वाला गायन है यह गायन जिस क्शेत्र में होता है वह युद्ध क्शेत्र शरीर है जिसमें दो प्रवृतियां हैं धर्मक्षेत्र और कुर्क्षेत्र, उन सेनाओं का स्वरूप और उनके बल का आधार बताया, शंक ध्वनी से उनके पराक्रम की जानकारी मिली, तदनंतर जिस सेना से लड़ना है उसका निरीक्षण हुआ, जिसकी गणना अठारे अक्षाउणी अर्थात लगभग साड़े शे अरब कही जाती है, किंतु वस्तुतह वे अनंत है, प्रकृति के दृष्टि कोन दो है, एक इश्टोन मुखी प्रवृत्ति दैवी संपद, दूसरी बहिर मुखी प्रवृत्ति आसुरी संपद, दोनों प्रकृति ही है, एक इश्ट की और उनमुख करती है, परमधर्म परमात्मा की ओर ले जाती है और दूसरी प्रकृति में विश्वास दिलाती है पहले दैवी संपद को साध कर आसुरी संपद का अंत किया जाता है फिर शाश्वत सनातम परब्रम्ह के दिखदर्शन और उसमें स्थिति के साथ दैवी संपद की आवशक्ता शेश हो जाती है युद्ध का परणाम निकलाता है अरजुन को सैन्य निरीक्षन में अपना परिवार ही दिखाई पड़ता है जिसे मारना है जहां तक संबंध है उतना ही जगत है अनुराग के प्रथम चरण में पारिवारिक मोह बाधक बनता है साधक जब देखता है के मधुर संबंधों में इतना विच्छेद हो जाएगा जैसे विठे ही नहीं तो उसे घबराहट होने लगती है स्वजना सक्ति को मारने में उसे अकल्यान दिखाई देने लगता है वह प्रचलित रूडियों में अपना बचाव ढूणने लगता है जैसा अरजुन ने किया उसने कहा कुल धर्म ही सनातन धर्म है इस युद्ध से सनातन धर्म नश्ट हो जाएगा कुल की स्वियां दूशित होंगी वर्ण संकर पैदा होगा जो कुल और कुल घातियों को अनंतकाल तक नरक में ले जाने के लिए ही होता है अरजुन अपनी समझ से सनातन धर्म की रक्षा के लिए विकल है उसने श्री कृष्ण से अनुरोध किया कि हम लोग समझदार होकर भी ये महान पाप क्यों करे अर्थात श्री कृष्ण भी पाप करने जा रहे है अन्ततो गत्वा पाप से बचने के लिए मैं युद्ध नहीं करूँगा ऐसा कहता हुआ हताश अर्जुन रत के पिछले भाग में बैठ गया खेत्र खेत्रग्य के संघर्ष से पीछे हट गया पीका कारों ने इस अध्याय को अर्जुन विशाद योग कहा है अर्जुन अनुराग का प्रतीक है सनातन धर्म के लिए विकल होने वाले अनुरागी का विशाद योग का कारण बनता है यही विशाद मन को हुआ था हरदय बहुत दुख लाग जनम गयो हरी भगती बिनू संशय में पढ़कर ही मनुष्य विशाद करता है उसे संदेह था के वर्ण संकर पैदा होगा जो नरक में ले जाएगा सनातन धर्म के नश्ट होने का भी उसे विशाद था अता संशय विशाद योग का सामान्य नाम करण इस अध्याय के लिए उपयुक्त है अता ओम तच्चदिती श्री मदभगवद गीता सूप निशत्सू ब्रम विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्ण अर्जुन सम्वादे संशय विशाद योगो नाम प्रथमो ध्याया इस प्रकार स्वामी अलगड़ा नंकृत श्री मदभगवद गीता के भाष्य यथार्थ गीता का प्रथम अध्याय पूर्ण होता है हरियोम तच्चद